हां दोस्तों आज का हमारा प्राब्लम क्या है देखो एकदम सिंपल है करणटी इलेक्टिक से यहां पReek एक सर्कुलार लूब दिया है और सe और भी में हमें रेजिस्टस निकालना है क्या रहेगा इप्या बिट्वी और क्या क्या दिया है देखो हमारे हमें दिया है एंगल यह एंगल दिया है नाइंटी एंगल दिया है खली अब हम क्या कर देंगे देखो और लैमडा दिया है लैमडा क्या है रेजिस्टंस पर उनिट लेंट अब रेजिस्टंस निकालना है तो हमें पता है लैमडा रेजिस्टंस पर उनिट लें R2 मतलब resistance of the part A, M1 B, R2 मतलब resistance of the part A, M2 B, अब कैसे solve करेंगे देखो, यहाँ पर यह देखो, फिर से यहां मैंने diagram निकल दिया है यहाँ, तो R1 निकलना है, तो मैं क्या करता हूँ, R of length A, M1 B, Lambda into length of part A, M1 B, अब लेंद कितना आएगा 90 के सामने लेंद कितना रहता हमेशा सरकम्फरंस का फोर्थ पार्ट टूपायर वाइफ उसे हम टूपायर को एक्स कंसिडर करेंगे तो आरवन मिलेगा ल्यामडा एक्स वाइफ फोर अब आरटू अब आरटू मतलब क्या है रेजिस्टंस आप पा यह अब लेंथ रिमेनिंग लेंग कितना आएगा देखो दोस्तों रिमेनिंग लेंथ आने वल्ला है कितना त्री बाए फोर शरकम्फरंस तूपाय तो थी बाए 4 इंटू लामडा एक्स अब लेया आरवन भी मिल गया और रोटू इंग आप आरटू जात किस में आगे दे और स्वाल करो तो हमें मिलेगा 3 by 16 लैमडा एक्स ठीक है अब हमें एक्स की वैल्यू रखना है एक्स इकुल्ट क्या है टूपाया याद रुको आर स्मॉल आ रहे है रेडियस अब दो वायर तो हमें आंसर मिलेगा 3 by 16 लैमडा इंटू टूपाया लैमडा है रेजिस्टंस प भी तुम्हें याद होना चाहिए अब शॉटकट कैसे है देखो हमें वही डाइग्राम है पूरा एंगल वही दिया है और रेडियस दिया है तो कैसे सॉल करेंगे यह फर्मूला याद होना चाहिए इसको तुम रट्टा मारो आर वायर थीटा टूपाय माइनस सीटा वाइ सब्सक्राइब हो सकता है अगर दूसरे दो दो पॉइंट लिया तो अलग अलग हो सकता है तो थीटा का वैलू हमेचा रेडियन में लिको पाय वाइटू और स्वाल करो तो वही अंसर मिलेगा थ्री बाय सिक्स्टीन टूपाया इंटू क्लैमल थैंक्यू